हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में कोचिंग संस्थानों पर नकेल के लिए जल्द लागू होगी नियमावली, बिना रजिस्ट्रेशन कोचिंग चलाना होगा अपराध। जी हां, बिहार सरकार राज्य भर में संचालित कोचिंग संस्थानों की नकेल कसेगी। इन संस्थानों को संचालन के लिए हर हाल में राज्य सरकार से निबंधन कराना होगा, तय मानक के अनुरूप सुविधाएं देनी होगी। साथ ही तमाम कोर्सों के लिए योग्य शिक्षकों की टीम, जरूरी आधारभूत संरचनाएं रखनी होगी। इसके अलावा कोचिंग संस्थानों को निबंधन आवेदन के समय ही संचालित कोर्सों के लिए शुल्क की जानकारी राज्य सरकार को देनी होगी। आपको बता दें कि राज्य में निजी कोचिंग संस्थानों पर नियंत्रण के लिए बिहार कोचिंग संस्थान अधिनियम 2010 लागू है। राज्य मंत्रिमंडल, विधानमंडल के दोनों सदनों और राज्यपाल की स्वीकृति के बाद यह अधिनियम 28 अप्रैल 2010 को बिहार गजट में प्रकाशित हुआ था तथा तभी लागू है, लेकिन अब तक इस अधिनियम को लागू करने के लिए नियमावली नहीं बनी थी। अधिनियम बनने के 12 साल बाद अब इसकी कवायद तेज हो गई है। आपको बता दें कि बिहार कोचिंग संस्थान नियमावली 2022 लागू होने के 23 दिनों के अंदर पूर्व से चल रहे सभी कोचिंग संस्थानों को निर्धारित प्रारूप में निबंधन के लिए पंजीकरण समिति के समक्ष आवेदन करना होगा। पाँच हजार का निबंधन शुल्क जबकि नवीनीकरण शुल्क तीन हजार है। आवेदन के साथ पाठ्यक्रम पूर्ण करने की अवधि, शिक्षण फीस, भौतिक संरचना की जानकारी देनी होगी। वर्ग कक्ष का न्यूनतम क्षेत्र प्रति छात्र एक मीटर वर्ग मीटर होगा। वहीं शिक्षकों का बायोडाटा भी देना होगा। न्यूनतम स्नातक योग्यताधारी या सेवानिवृत्त शिक्षक ही पढ़ा सकेंगे। अगली बड़ी खबर, फिर बढ़ेंगे पेट्रोल और डीजल के दाम, चार रुपए तक बढ़ोतरी संभव। जी हाँ, महंगाई के मार झेल रहे आम लोगों के लिए बुरी खबर है। आने वाले दिनों में पेट्रोल और डीजल की कीमतें एक बार फिर से बढ़ सकती है। एक सरकारी सूत्र ने बिजनेस टुडे न्यूज को यह जानकारी दी है। सूत्र के मुताबिक कीमतों में बढ़ोतरी एक मुश्त के बजाय सिलसिलेवार करने की तैयारी है। इसमें भी पेट्रोल के मुकाबले डीजल के दाम ज़्यादा बढ़ सकते हैं। डीजल की कीमत में तीन से चार रुपये तथा पेट्रोल में दो से तीन रुपये की बढ़ोतरी हो सकती है। सूत्र के मुताबिक तेल विपणन कंपनियों के लिए डीजल के लिए राजस्व हानि पेट्रोल की तुलना में अधिक है। ओएमसी को डीजल पर 25 से 30 रुपये प्रति लीटर और पेट्रोल पर 9 से 10 रुपये का राजस्व नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। बीते 22 मार्च से 6 अप्रैल के बीच पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 14 बार बढ़ोतरी की गई। पिछले 40 दिनों में ईंधन में कोई और बढ़ोतरी प्रभावित नहीं हुई है। अगली बड़ी खबर, नालंदा के सोनू से मिले सुशील मोदी, मैट्रिक तक हर महीने दो हजार रुपये देने का किया वादा, नवोदय विद्यालय में एडमिशन का दिलाया भरोसा। जी हां, बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री व राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी मंगलवार को नालंदा पहुंचे, कम समय में सुर्खियां बटोरने वाले ग्यारह साल के सोनू कुमार से मिलने वे उसके गांव निमाकोल भी गए।
जहाँ
सांसद सुशील कुमार मोदी ने सोनू कुमार के परिजनों से मुलाकात की और सोनू को अपने हाथों से मिठाई खिलाया और अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया। इस दौरान राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने सोनू कुमार को नवोदय स्कूल में नामांकन कराने का भरोसा दिलाया। इसके साथ ही हर महीने मैट्रिक तक 2000 सहायता देने की भी बात कही। अगली बड़ी खबर, bihar में बाढ़ को लेकर सतर्कता पर मुख्यमंत्री ने बुलाई बैठक, मंत्रियों के साथ मीटिंग करेंगे नीतीश कुमार। जी हाँ, bihar में पड़ रही भीषण गर्मी के बीच मौसम विभाग में मानसून को लेकर जो पूर्वानुमान जारी किया गया है वो राज्य सरकार के लिए अलर्ट की स्थिति है। इस बार मानसून समय से पहले के आने की संभावना जताई जा रही है। साथ ही साथ बारिश की वजह से बाढ़ की स्थिति भी bihar में खतरनाक स्तर तक जा सकती है। इसी को देखते हुए नीतीश सरकार अभी से अलर्ट मोड में आ गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बाढ़ की तैयारियों को लेकर आज एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। मुख्यमंत्री के साथ बैठक में डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी के अलावा सभी मंत्री भी शामिल होंगे। बड़ी खबर, bihar में लाल ईंट भट्टों के लिए अब नहीं मिलेगा लाइसेंस, जान ले क्या है नई व्यवस्था। जी हाँ, मिट्टी की ऊपरी परत को बचाने के लिए सरकार अब लाल ईंट भट्टों को लाइसेंस नहीं प्रदान करेगी। पुराने ईंट भट्टों के पूर्व की भांति चलेगी। वर्तमान राज्य में पाँच हजार के आसपास लाल ईंट भट्टों संचालित किए जा रहे हैं। इसके अलावा नेशनल पावर थर्मल कॉरपोरेशन तीस किलोमीटर के दायरे में ईंट निर्माताओं को फ्लाई ऐश उपलब्ध कराएगा। ये बात bihar राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद एवं डेवलपमेंट अल्टरनेटिव के संयुक्त तत्वावधान में राजधानी के एक होटल में आयोजित कार्यशाला में पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री नीरज कुमार सिंह ने कही है। अगली बड़ी खबर, शिक्षा पर महंगाई की मार, कॉपी किताब के दाम 25 से 40 फीसदी तक बढ़े। जी हाँ, कोरोना के कारण दो साल तक बाधित रही शिक्षा व्यवस्था के पटरी पर लौटने के साथ ही कॉपी किताब के बड़े दाम ने अभिभावकों को परेशान कर दिया है। छात्र छात्राओं और अभिभावकों ने नए सत्र की तैयारी शुरू कर दी है। नए शैक्षणिक सत्र के लिए किताबें, यूनिफॉर्म आदि की खरीदारी अभी से चल रही है। कॉपी किताबों की खरीदारी के लिए दुकानों पर भीड़ लगी रहती है। इस बार स्टेशनरी के दाम 25 से 40 प्रतिशत बढ़े हुए हैं। कागज महंगी होने से कॉपी किताबों के लिए भी अधिक मूल्य चुकाना पड़ रहा है। ऐसे में बच्चों की पढ़ाई अधिक खर्चीली होने वाली है। अगली बड़ी खबर, bihar बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 22 दिन में रिकॉर्ड एक लाख अड़सठ हजार अभ्यर्थियों ने कराया है रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, bihar बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए पिछले 22 दिनों में रिकॉर्ड एक लाख अड़सठ हजार अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया है। इसमें से एक लाख तीस हजार पाँच सौ पचपन अभ्यर्थियों ने शुल्क सहित अपना पूर्ण आवेदन फॉर्म ऑनलाइन जमा कर दिया है। कुल सचिव प्रोफेसर मुश्ताक अहमद ने कहा कि बीएड के प्रति छात्रों का रुझान बढ़ रहा है। सरकारी एवं निजी स्कूलों में प्रशिक्षित शिक्षकों की बढ़ती मांग को देखते हुए छात्र छात्राएं इस कोर्स को रोजगार के अवसर प्रदान करने वाले मान रहे हैं। तो वहीं अगली बड़ी खबर, सीईटी बीएड 2022 में पीएआर का पेच, इस बार 26 बीएड कॉलेज नहीं करा पाएंगे नामांकन। जी हाँ, राज्य के 26 बीएड कॉलेजों ने परफॉर्मेंस अप्रूवल रिपोर्ट नहीं भरा है। ऐसे कॉलेज नामांकन से बाहर होंगे। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने परफॉर्मेंस अप्रूवल रिपोर्ट भरना अनिवार्य कर दिया है।
एनसीटीई की बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि ऐसा नहीं करने वाले बीएड कॉलेजों में नामांकन नहीं होगा। आपको बता दें कि बिहार में बीएड कॉलेजों की संख्या पहले तीन सौ इकतालीस के करीब थी, अब इनमें से 26 कॉलेजों में नामांकन संभव नहीं है, जिन्होंने परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट नहीं भरा है। ऐसे कॉलेजों में नामांकन मुश्किल है। इस मसले पर परीक्षा के नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार ने बताया कि विश्वविद्यालय से रिपोर्ट मांगी गई थी, कई विश्वविद्यालय से रिपोर्ट प्राप्त हो चुकी है, कुछ से रिपोर्ट नहीं मिली है। एनसीटीई ने इसे अनिवार्य कर दिया है। अगली बड़ी खबर, कृषि व पारा मेडिकल में नामांकन के लिए आज से भरे फॉर्म। जी हाँ, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी है। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 17 मई से शुरू हो गई है। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 6 जून है। चालान से पेमेंट की अंतिम तिथि 8 जून है। वहीं ऑनलाइन पेमेंट की तिथि भी 9 जून रखी गई है। आवेदन फॉर्म में 10 से 12 जून रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक सुधार कर सकते हैं। सामान्य अभ्यर्थियों के लिए एक हज़ार व अन्य के लिए पाँच सौ रुपये शुल्क रखा गया है। पीसीएमबी के लिए ग्यारह सौ रुपये देने होंगे। एडमिट कार्ड व परीक्षा की तिथि बाद में जारी की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के ग्यारह लाख विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर, शिक्षा विभाग ने जारी किया आदेश। जी हाँ, राज्य में पिछड़ा, अति पिछड़ा और अनुसूचित जाति वर्ग के तकरीबन 11 लाख से अधिक विद्यार्थियों को 31 मई तक छात्रवृत्ति का भुगतान हो जाएगा। यह राशि वित्तीय वर्ष 2019-20, 2020-21 एवं 2021-22 की है। छात्रवृत्ति भुगतान के लिए पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग की ओर से तीन हजार करोड़ रुपये से अधिक उपलब्ध कराए जा चुके हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में प्राथमिक शिक्षा में बड़े बदलाव की तैयारी, आंगनबाड़ी सेंटर को नर्सरी क्लास बनाएगी सरकार। जी हाँ, पहले से तीसरी कक्षा तक के बच्चों को अक्षर व अंक ज्ञान में दक्ष बनाने के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। राज्य सरकार ने इससे सबक लेते हुए अब नर्सरी क्लास को ही स्मार्ट बनाने का फैसला किया है। प्रदेश में बेसिक शिक्षा में बड़े बदलाव की तैयारी है, जिस पर हाल ही के बिहार के दौरे में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने भी सहमति दी है। इसके लिए चालू वित्तीय वर्ष में अतिरिक्त संसाधन उपलब्ध कराने का भी भरोसा दिया गया है। शिक्षा विभाग ने आंगनबाड़ी केंद्रों को नर्सरी कक्षा के रूप में विकसित करना शुरू कर दिया है। आंगनबाड़ी सेविकाओं को बच्चों की देखभाल और पढ़ाने के तौर तरीकों के बारे में प्रशिक्षण दिया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, आंगनबाड़ी केंद्रों के मेनू में हुआ बदलाव, अब बच्चों को नाश्ता और भोजन दोनों मिलेगा। जी हाँ, राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को दिए जाने वाले पौष्टिक पूरक आहार में बदलाव किया गया है। अब बच्चों को और अधिक पौष्टिक आहार उपलब्ध कराने की अनुमति दी गई है। आंगनबाड़ी केंद्रों पर तीन से छह वर्षों के बच्चों को स्कूल अवधि के दौरान नाश्ते व भोजन के रूप में दो बार भोजन दिया जाएगा। इसके लिए सप्ताह के सभी दिन नाश्ते और खाने में अलग अलग भोजन दिए जाएंगे। इसको लेकर आईसीडीएस निदेशालय द्वारा सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है। मेनू में किए गए इस बदलाव से बच्चों को पहले से ज़्यादा कैलोरी और प्रोटीन युक्त भोजन उपलब्ध होंगे।
अगली बड़ी खबर 31 मई को एक दिन के सामूहिक अवकाश पर रहेंगे स्टेशन मास्टर। जी हाँ, बिहार समेत देश भर के स्टेशन मास्टर अपनी समस्याओं के समाधान के लिए 31 मई को आकस्मिक अवकाश लेंगे। All India station master association का कहना है कि वर्ष 2020 से वे अपने मांगों को लेकर संघर्षरत है। रेलवे में रिक्तियों को भरने, संशोधित पदनाम के साथ संवर्ग के पुनर्गठन करने समेत अन्य मांगों को लेकर स्टेशन मास्टर लगातार विरोध जता रहे हैं। एसोसिएशन का कहना है कि उनके पांच मुख्य मांगों को जल्द ही पूरा नहीं किया गया तो वे लोग चरणबद्ध तरीके से आंदोलन करेंगे। बड़ी खबर, बिहार के इस जिले में बिजली बिल जमा नहीं करने पर 200 घरों का काटा गया कनेक्शन, 70 प्रतिशत लोगों का बिल बकाया। जी हाँ, खबर सीतामढ़ी के शिवहर जिले की है, जहां अब बिजली बिल जमा नहीं करने का बहाना महंगा पड़ सकता है। बिजली विभाग ने बिल जमा करने में आनाकानी करने वाले उपभोक्ताओं के खिलाफ एक अभियान चलाने का फैसला लिया गया है। जिन लोगों का बिजली बिल बकाया होगा उसका ट्रांसफार्मर कनेक्शन तुरंत काट दिया जाएगा। इस अभियान की शुरुआत की जा चुकी है। बिजली विभाग के इस नए एक्शन से बकायेदार बिजली उपभोक्ताओं में खलबली मच गई है। शिवहर जिले के तरियानी प्रखंड में बिजली बिल जमा नहीं करने को लेकर कुमरार पंचायत के गांव के वार्ड नंबर चार में 70 प्रतिशत परिवार ने बिजली बिल जमा नहीं की है। ऐसे में यहां के ट्रांसफार्मर का ही कनेक्शन काट दिया जाएगा, जिस कारण तरियानी परिवारों को अंधेरे में रहना पड़ सकता है। अगली बड़ी खबर, सहारा इंडिया के स्कीमों में जमा पैसों के भुगतान को लेकर पटना हाईकोर्ट ने तय की सुनवाई की तारीख। जी हां, सहारा इंडिया के विभिन्न स्कीमों में उपभोक्ताओं के जमा पैसे के भुगतान को लेकर दायर की गई चार हजार से ज्यादा हस्तक्षेप याचिकाओं पर अब पटना हाईकोर्ट में 22 जून को सुनवाई होगी। यह मामला न्यायाधीश संदीप कुमार की एकलपीठ के समक्ष सोमवार को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध था। पिछली सुनवाई में हाईकोर्ट ने सहारा के संस्थापक सुब्रत राय को अदालत में सोलह मई को किसी भी हाल में उपस्थित होने का निर्देश दिया था। इसके साथ ही पटना हाईकोर्ट ने बिहार एवं उत्तर प्रदेश के डीजीपी समेत दिल्ली के पुलिस कमिश्नर को हर हाल में सुब्रत राय को 16 मई को साढ़े दस बजे हाईकोर्ट में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया था। सुब्रत राय ने पटना हाईकोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट द्वारा 13 मई को पटना हाईकोर्ट के आदेश पर 19 मई तक अंतरिम रोक लगा दी गई है। अब हाईकोर्ट में अगली सुनवाई 22 जून को होगी। आज के लिए आपका सवाल बताइए कि बिहार में कोचिंग संस्थानों के लिए जो नियम लागू हुए हैं वे सही है या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।